जी नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है techno Paaji यूट्यूब चैनल में। आज के इस video में हम बात करेंगे, अगर अभी अभी आपके पास Amazon pay का न्यू credit card आया है और आपको पिन जनरेट करना है तो आप कैसे Amazon pay credit card का पिन जो है वो जनरेट कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हमें अपना प्ले स्टोर जो है वो ओपन कर लेना है। इसके अंदर हमें यहाँ पे टाइप करना है आई मोबाइल और आपको नीचे सर्च पे क्लिक कर देना है। सो जैसे आप सर्च पे क्लिक करोगे तो अभी आपके सामने I mobile pay by ICICI bank ये ऐप आपके सामने ओपन हो जाएगी। इसको आपको सिंपली इंस्टॉल कर देना है। सो अभी मैं पहले इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। सो जैसे कि आप अभी देख पा रहे हो मेरी ऐप जो है वो अभी इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम सिंपली ओपन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे आप ओपन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये ऐप जो है वो अभी ओपन हो जाएगी। इसके लिए आपको फर्स्ट अलाउ करना है। Allow I mobile pay to send and view SMS message में आपको अलाउ कर देना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार का आपके सामने इंटरफेस ओपन होगा। इसमें आपको let's start पे क्लिक कर देना है। सो, इसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का ऑप्शन ओपन होगा जिसमें आपको select your account type select करना है। आप इंडियन रेसिडेंट हो तो आपको फर्स्ट सिलेक्ट कर देना है, यदि आप एनआरआई हो तो आपको सेकंड सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद नीचे टर्म एंड कंडीशन पे आपको टिक कर देना है और सिंपली आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। सो, जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा जहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर जो है वो वेरीफाई करा देना है। तो हम सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको जो भी आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है वो आपको सिम स्लॉट सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। सो जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो अभी आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, choose a pin for your device. तो ये जो पिन है ये हमारा लॉगिन पिन है, तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल ऐप के लिए लॉगिन पिन जो है वो डाल देना है और नीचे आपको सेम पिन जो है वो कंफर्म पिन में डाल देना है। तो जैसे आप पिन डालोगे तो इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा जहाँ पे आपको अपनी कार्ड डिटेल्स जो है वो शो हो रही होगी। यदि आपका ICICI bank के अंदर ऑलरेडी अकाउंट है तो आपको यहाँ पे मल्टीपल्स कार्ड शो होंगे, बट मेरा अभी ICICI bank में कोई भी अकाउंट नहीं है और मेरे पास सिर्फ ICICI bank का Amazon pay credit card ही है। तो मेरा यहाँ पे सिर्फ मेरा credit card जो है वो शो हो रहा है। तो यहाँ पे आपको अपना अकाउंट टाइप में आपका credit card नंबर जो है वो सिलेक्ट कर देना है। नीचे आपको एंटर सीवीवी नंबर, तो यहाँ पे आपको अपना कार्ड के पीछे जो आपका सीवीवी नंबर दिया हुआ है, बेसिकली ये सीवीवी नंबर तीन अंक का नंबर होता है जो कि आपके कार्ड के पीछे डिस्प्ले होता है। आपको सेम नंबर यहाँ पे डाल देना है और नीचे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो अभी आपके सामने सक्सेस का मैसेज आ जाएगा, मतलब मेरी ये ऐप जो है वो अभी एक्टिव हो चुकी है। इसके बाद आपको ऑथेंटिकेशन फिंगरप्रिंट आपको रखना है तो आप अलाउ कर सकते हो। कॉन्ग्रेचुलेशन you all set, अभी आपकी ऐप जो है वो चालू हो चुकी है।
तो सभी प्रोसेस होने के बाद अभी आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पे आपको अपना टॉप में अपना जो credit card है वो आपको credit card की डिटेल शो हो रही होगी। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे अपना credit card का PIN generate करना है। तो सिंपली मैं रीसेट पिन पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही आप रीसेट पिन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको अपना कार्ड जो है वो फर्स्ट ऑप्शन में सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद नीचे आपको जो भी न्यू पिन रखना है आपको यहाँ पे पिन डाल देना है। सो मैं यहाँ पे अपना पिन डाल देता हूँ। इसके बाद नीचे आपको सेम पिन जो है वो कंफर्म फिर से एक बार डाल देना है और नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर जो है वो चेक कर लेना है। इसके बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा तो अब मेरे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक एसएमएस सेंड होगा, वो ऑटोमेटिकली ये फैच कर लेगा। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा तो अभी यहाँ पे मैसेज शो हो रहा है PIN generation successful, credit card PIN generated successfully. मतलब अभी आपका credit card का जो पिन है वो सक्सेसफुली जनरेट कर दिया गया है। सो उम्मीद करता हूँ आपको इस video में सभी जानकारी मिल गई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।